असलाम वालेकुम मैं यूटूब फैमली आई होप आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक है अलहमदलिल्ला अला का शुकर है अच्छाची फैंट्स काफी दिन हो चुके थे तो मैंने आपने एद से पहले ही मैंने सारी सफाई की थी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और एंड तक देखना बिल्कुल निभूलिएगा अभी जल्दी से थैंक यू सो मच अभी जल्दी से जी मैं सबसे पहले पिल्लो के कवर पिल्लो को कवर जढ़ाती हूं इसके बाद फिर आप लग चलो जी अब इसको अच्छे से ना एक बार जाल लेके है अब इस सारी कंप्लीटली बिछा के फिर आप लोगों से मिलती हूं वान टू थ्री रूम एक दब रैडी हो गया फ्रेंज बेडशीत इतनी प्यारी लगी मुझे आज मैने नहीं वाली बेडशीत बिचाई थी तो बहुत प्यारी लग रही थी कलर यह तो कलर भी मुझे बहुत ज्यादा पसंद है तो फिर यह वाला जो ब्लैंकेट था इसके साथ मैच हो गया तो मैंने इसको आज खोर के भी शादिया मैने लिए चलो इसके साथ बैट के साथ इसकी ना मैचिंग है कलर इतना पैर लग क्लीन करने लगी थी तो ना मैंने काफी टू आवर हो चुके है मैंने ब्लीच और कोमट डाल दिया था सिंक में और इधर रहना टाप में भी सारा अब जल्दी से क्लीन अप कर लेते हैं और फिर उसके बाद आप लों के साथ शेयर कर लेंगे फैंट एक साथ में मैं कितने स क्लीन तेया लगा दूंगी अभी जदी से पहले मैं अपने कपरे सेपरेट कर लेती हूं और मैंस पिर बच्चों के फिर आई रिंग का लेती हूं अभी मैंने अदा वाश्रूम क्रीन किया चोड़ के आगी हूं तो मैं का थोड़ा साहिदर कलो साथ में बस तारे काम एक सा कर लिए क्लीन हो गया सारा कुछ इतना अच्छा लग रहा है ना वाइट वाइट ना जब वाश्रूम साफ का ले ना फिर मुझे बहुरा अच्छा लगता है साफ सुतरा वैसे भी मुझे सफाई बहुत ज़गा बसान दा मेरी कोशची होती है कि मुझे जितनी जल्दी हो स इस्तरी कर लिए सबसे पहले मैं इस्तरी का जो प्लग यह उसको अनप्लग करूं क्योंकि बूलना जाओ और मैंने निम्रा के हैंकर लिए हैधर के जो कप्ड़ें वो मैं तैले बाकर रखती हूँ अभी जल्दी से जहारे कप्ड़े क्लोजट में रखते हैं साक्सों के भी अभी जुद्धा अधर शुद्धी पार्गर नाप और माद पस्तरी क मैंने और मैंनेे धर को नहीं होपुरे को चुद्धा इप्चा शोड़ थी अब सबके लिए भी दुआ कि आप सब भी मुझे आपने दुआ में याद रखियेगा निया के कपड़े भी बिल्कुर जा रहे हो चुके हैं ज़ड़े से निकालते हैं और इनकी भी ना तैह लगाके ना रूम में रखाती हूं भी जब इसे जैसे उसको पहने होते हैं फिर वो इस्तरी करके ना पहन लेता है फेंच टाइम बहुत ज्यादा होगी अभी मैं जल्दी से नीची आई हूँ ताके मैं हैदर को जैकेट और शूस पे ना लूँ मैं सभी तक मुझे लगता हाज लेट हो जाएगा है जैकेट पहन के बिल्कु चला चला जल्दी आरो आरो बागो बागो आदर बागो बागो आदर बागो बागो आज तो ना देर होगी पूरे 6 मिनिट लेट हुए देखो मासित के जाए मेरा बच्चा कुछ होगी है देखें निम्मी असलाम लेकूँ मौसम का भी कुछ ने बदा चलता है दो चार दिन काफी अच्छा रहा दूप निकली हाए तो फिर काफी बारश हो रही है सुबा से जब मैं निम्म्रा को छोड़ने भी की थी थी तब भी बारश हो रही थी है अब हम लोग है जी मकडोनल्ड पर कुछ खाने के लिए लें ता कि मैं खुद सुबा से काम करी थी मैंने कुछ खाया नहीं तो मैस करते चलो ना कुछ बाइट से खा लेते हैं अपना आउडर पिक करेंगे हम पिछी वारी विंड़ो पर हमने पेग किया था है है यह यह लाइक है बारश कि अधिया जाए तरह मुस्रम सही हो जाएगा लगता है फिर समर स्टार्ट हो जाएगा फिर दूब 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 मामा किसे में जाना किते मज़े से नज़ुआए करके खा रहा है माशल्द मानी चलो आजो जल इसे आज़े अंदर और करते हैं जी अच लामदो लिल्ला कौट के बार अच्छ मैंने अपने लिए लिया ता फिक्स सैंड़िच जदी से बैठके खाएंगे उसके बाद जी मैंने वाइटमान भी अपने हाथ में लिली आप लिए पर इसके ब बंबे स्वीट यह ना बाजी ने बेजी थी मत्याई क्योंके अकसा आई है यह कंड़ा से तो अच्छा सा खाते हैं सब कुछ मज़ेदार है देखने में अभी कुछ एक चीज कहा लेते हैं ना है सारी तो नहीं ना खाय सकते हैं अच्छी पर पूरे वीकी सबजिया मैंने दो इचल को का था मीं फोर बAmेल कमें इंड सचे मैं यहाँ फाली तोरी यहाँ पर यहाँ स्वाह। वह दो उपनी आप लोग क्या कहते हैं गीयात हो रही हमीं कहरी है और साथ में यह पलीया हैं गदू है और अरबी अमी बेंगनी लेक्या है अगे काड़ी पॉर्ड़ मश्ले लेगा है यह तो अधर यह सब दो जए दो ज़्यादी चाट मसाला इस अधर शीकन आप तो टाच क्वारान है यह चाहिए धुक्ष और वहां चाहिए जब आज रूम में अभी जी बच्छों का नाइए टाइम ज़ेसे इनको नाइप देंगे फिर जब बढ़ेंगे फिर वापस में जब बाकी के जो काम रहते हैं हम सब वह करेंगे अच्छा जी पेंस मैं किचन में आके फीडर वाश करके और अभी जी मैं स्वेट ग्राज में आगी हूँ क्योंकि यहां पे जी आज हम डिनर में बनाने लगे थे चिकन 65 और इसको चिकन को तो सुबा का मेरीनेट करके रखा हुआ था अमी ने मेरीनेट किया था और अभी जी स्मेल आने शुरू हो जाती है तो आज तो बारश भी हो तो विंडो बगरा सब बंद है तो इसले का कि राज में ना हम फ्राई कर लेते हैं मैं फैंस चिकन यहां पे फ्राई होता जाएगा तब तक जी मैं अंदर वापस जा रही हूँ और ना जाके ना सास रेडी कर लेते लसन है फ्रेश लसन मैंने रख यूज किया है और यह चिली गार्लिक सास है और जीर है थोड़ा सा रेड कलर है बनाओंगी कैसे थोड़ी देर बाद में आप लोगों को बताती है साथ में थोड़ी सी बिना लेते हैं तो यहां पे अलू को पील आफ करके रख लिया है यहां पे सारा मसाला रेडी कर लिए अब जलदी से जी कटिंग कड़े ना सारी इना फ्राई इसमें डाल लेते हैं अच्छा जी फंस अभी मैं ऊपर आई थी जी कैश लेने के लिए क्योंकि निम्रा को स्प्राइज मिलने तो वो लेने जा रहे हैं निम्रा ओरेडी गाडी में चली गी है मैस भी चले गए ओरेडी गाडी स्टार्ट है सारे काम किचन के वहीं पर छोड़ के आगी हूँ क्योंकि वह काम करने दे ही नहीं रही कहती है ममा पहले मुझे मेरा स्प्राइज दो फिर उसके बाद जो मरजी करना तो मैंने का चलो पहले इसका स्प्राइज ही से ला देते हैं तो जीना से मांग लिए अभी तो बारिश भी थम चुकी है बादल अभी पने हुए हैं लेकिन अना बारिश नहीं हो ओरी फैंस वहाँ पर मैं ज्यादा वीडियो नहीं बना सकती क्योंकि मुझे चूज करना था दियान से देखना था तो अभी जी चल्दी से मैं जो भी पिक किया वह लेके हम लोग अभी घर जा रहे हैं तो इंशाला तहला जाके निम्रा को स्प्राइज देंगे वह बहुत ज्यादा खुश हो जाएगी अच्छा जी प्रिंस मैंने बाइस सैकल बाही निकाल के रख लिए तो अभी जी इतनी बड़ी को मैं पैक तो नहीं कर सकती यहां मैं अम्मी का दुबटा लेके आई हूँ तो न मैस इसके साथ इसको कवर कर दो फिर मैं जागना भाग के निम्रा को लेके आती हूँ क्योंकि इतनी बड़ी को पैक तो नहीं ना कर सकते फिर मैंने का चलो दुबटा उपर ढाल दे दें चलो थोड़ा सा न स्प्राइ यहाँ निम्रा को ला के दिये जुब आई सेकल निम्रा आप हैपि हो एक्साइड़ हो अभी चलानी नहीं आती अभी मैं इसको ना ट्रेंड करूंगी इंचाला काला बोलो थेक्यो ममा यू वेलकम मिमी पापा को भी थेंक यू बोल दो कर दो कि अधिक यू नहीं आप जब अधिक तु दा किचन और यहां पी जी मैंने जबदी साथी अधिजी सालड रेड़ी किया है प्यास टमाटर और दनिये का और यहां पी जी फ्राइयों को भी बिल्कुर मसाला लगा के रेड़ी कर लिया और सबसे पहले जी मैंना शीकं करें जामच जीरा एड़ी करूंगी ओयल गरम हो चुका है और साथ भी कीज़े कशिंटी अधिक अधिक को चंवाट कर दो चुर्ड़ा करें यहां पर एकल चिली गाल्लिक साथ एड़ के लिए है और यहां पर चिकन प्राइब होड़ी है ज़ल्या च्टी की कि दो कि तो अ यहां से थोड़ा सा पानी लेंगे और पानी जाना शीका लगा कि अच्छे से ना तक मसाले वगारे सारी ने इसके अंजर तक से ले जाए ज्यादा पानी में तो थोड़ा थोड़ा डालेंगे देखने में तो बहुत मज़दार लग रहा है पानी में नान शाथ में गरम करी थी और दर जी फ्राइओं का मैंना पहला पूल भी आड़ करती है अब ही सारा कुछ रेड़ी करके मैंने यहां कॉंटर पर रखते हैं यह सासे रखिए यह नान गरम है बाकि फ्राइस भी रेड़ी होगी और सालड और प्लेट अब जड़ी से बैट के सब दिनर करेंगे फ्राइस यहां पर मैं अपनी प्लेट बना के ले आई थी फ्राइस थोड़ी ठोड़ी सी लिए गराइस यह वाला व्लाग यहीं पर एंड करेंगे अगर वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल नहीं भूलिएगा दौाओं में याद रखेगा फिर मिलेंगे कोई नई वीडियो में तक तक के लिए अलाह आपीज गूनाइट